नमस्ते किशान भाईयों आप सभी का स्वागत है लर्न इंडिया विद्पी के चैनल में और मैं हूँ आपका अपना दोस्त पुश्पेंदर कुमार और आज हम आए हैं MP मद्द प्रदेश के राइजन डिस्टिक के सिल्वानी सहर में और हमारे साथ हैं मिस्टर पिरसून जन जैन जो की राइनफोर्स थ्रेशर के डिस्टिब्यूटर है और ये राजचरी एग्रो इंडस्टी से बिलॉंग करते हैं और हम इनसे मल्टी क्रॉप थ्रेशर के बारे में थोड़ा जानकारी लेते हैं नमस्कार गिसान भाई हो मैं प्रशून जन राजचरी एग्रो इंडस्टी सिल्वानी से जैसे कि आप देख रहे हैं यह मेरे पीछे मल्टी क्रॉप थ्रेशर खड़ा है यह रैंफोर्स कंपनी का यह थ्रेशर पहले रंबुरा फूल नाम से पसिदिती कंपनी ने अपना इक ब्राण्डेम निकाला ब्राइन फोर्स करके यह वही थ्रेशर है इस थ्रेशर में धान मूंग चने पिसी मसूर उड़त मका अन्य सभी पसलें इससे निकाली जा सकती है यह मशीन पांच पंखे और दो फिल्टर के साथ आती है इस मशीन में साथ उन्दीस के बड़े व के फसल निकालता है मूं की तो इसमें साथा सूपा भी अटेच हो सकता है इसको निकालके साथा सूपा लगता है इसमें जो ड्रम दिया है यह साड़े 6 फिट का ड्रम दिया है जो पंखिया है वो ड्रम से 2 इंच जादा है जिससे इसकी फेक 35-40 फूट होती है दूर होती है इस Thracer में जो स्टील के यूज किया जाता है चादर में यह टाटा और एसल के स्टील के चादर का यूज किया जाता है यह थ्रेशर पूरा कंपूटर से बैलेंस है इसकी पूरी बैलेंसिंग जीरो बाइबरेशन पर की गई है आप इस थ्रेशर को चलाने के बाद इस पर एक पानी का ग्लास भी रखेंगे तो एक बून पानी भी नहीं चलकेगा यह मेरा गारेंटी है यह थरेशर डबल स्पीड में है बजार में जो अन्य थरेशर आते हैं वो सिंगल शाप में होते हैं सिंगल स्पीड में होते हैं यह थरेशर डबल स्पीड में है जैसे कि जब आप धान की फसल निकालें तो यहाँ पर आप आर्पीम तेज करके प्यार क जब आप चनी पीसी मसूर पर आएंगे तो आपको आर्पियम कम करना आपको भुसा नस्दीग गिराना अब बारिक करना है तब आपको यहां से आर्पियम कम करना पड़ेगा अन्य मशीनों में यह सुभी दन नहीं दी जाती जिस बज़े से मल्टिक्रॉफ फेल है यहां पर आपको यह ड्रम है यह पूरा चैनल के लेबल पर मिलेगा इसका जो जाली है वह चादा से चपका हुआ नहीं है जिससे गीली फसल में इसमें चोख होने की शिकायत ना किया बराबर आती है आगे कंपनिया ने जो फेन बेल्ट का यूस किया इसमें वह पूरा पिक् आपको देड़ लाग रुपे तक के यह दो लाग रुपे तक का फाइनेंस अविलेबल है जिसका ब्याज जर आट परसेंट है और छे माही किस सुपीदा उपलब्दे किसान बाइयों के लिए हर छे महीने में किस देना है कोई महीने का ती महीने का प्रॉबलम नहीं है इस किसान की सिबल अच्छी है तो उसको सालवर की भी किष्ट बनाई जा सकती है इस मशीन का कैपसिटी एक घंटे में दो ट्रॉली का है इस मशीन को चलाने के लिए कम से कम चाइस ऑसवावर का ज़रूवत है और पचास पश्वावर तक के ट्रैक्टर इस मशीन को आराम से च कराया जाएगा किसी प्रकार की शिकायद हो तो आप नीचे दियेगा नंबर पर कॉल करें धन्यवाद किसान भाइयो और रेंफोर्स थ्रेसर से संबंदित किसी प्रकार की जानकारी के लिए इनके मोबाइल नंबर पर कॉल करें इनका मोबाइल नंबर नीचे वीडियो के में दिया गया है और कैसी लगी मेरी वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं थैंक्स फॉर वाइट